एक समय की बात है, रामपुर नामक गाउव में शीला नाम की एक महिला रहती थी, शीला की आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी और उसका परिवार मुश्किलों से गुजर रहा था, उसके पती की गुजरने के बाद उस पर पूरे परिवार की जिम्मेदारी पड़ गई थी, शीला ने हार माने के बजाए अपने परिवार की देखभाल के लिए कुछ करने का फैसला किया, उसने सोचा कि वह गाउव में सबजियां बेच कर अपने परिवार का पेट पालन होगा, शीला के पास थोड़ी सी जमीन का टुकड़ा थी, जहां वह सबजियां उगाने लगी शीला सुबह सुबह उठकर खेत में काम करती, ताजी ताजी सबजियां तोड़कर और फिर गाउं में बेचने चल जाया करती थी, शुरुआत में लोग उससे सबजियां खरीदने में संकोच करते थे, लेकिन धीरे धीरे शीला की सबजियों की ताजगी और उसकी मेहनत की सराहना करने लगे शीला ने अपने बेटे को अच्छे स्कूल में दाखिला दिलाया और उनकी पढ़ाई का परा ध्यान रखा उसकी कड़ी मेहनत और लगन ने उसकी आथिक स्थिती में सुधार किया और उसने गाउं में एक छोटी सी सबजियां की दुकान भी खोल दी जहां वह ताजी-ताजी सबजियां और फल बेचने लगी शीला की कहानी गाउं में मशहूर हो गई लोग उसकी इमांदारी मेहनत और संगर्श की तारीफ करने लगे उसकी मेहनत ने ना केवल उसके परिवार को गरीबी से बाहर निकाला बलकि गाउं में भी एक मिसाल कायम की सिं गीत ऐसी ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले